एक आदमी महात्मा बुद्ध के पास अपनी समस्या लेके आया। उस समय महात्मा बुद्ध के पास बहुत सारे लोग बैठे हुए थे, अपनी अपनी समस्याएं उनको बता रहे थे, उनसे निदान उसका पूछ रहे थे। वो बैठा रहा। जब सारे उठ के चले गए तो महात्मा बुद्ध के पास जाके कहा, महात्मा जी, मुझे एक अजीब सी समस्या ने परेशान कर रखा है। महात्मा जी बोले, बताओ क्या दिक्कत है। वो बोलता है कि कुछ समय पहले मेरी बीवी का देहांत हो गया था। उसने मरने से पहले मुझसे ये वादा लिया था कि मैं किसी और से शादी नहीं करूँगा। मैंने भी उस समय उससे वादा कर दिया था कि मैं किसी और से शादी नहीं करूँगा, पर अभी मैं किसी और से शादी कर रहा हूँ, मेरी मंगनी भी हो गई है। तो वो डेली भूत बनकर मुझे डरा रही है, क्योंकि उसने बोला था कि अगर तुमने ऐसा किया तो मैं तुम्हें भूत बन के डराऊंगी। अब मैं कई रातों से सो नहीं पा रहा हूँ, मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि मैं आखिर करूँ क्या। महात्मा बुद्ध ने उसे बोला, ठीक है, मैं इस समस्या का निदान तुम्हें बताता हूँ, कल आना। वो घर वहाँ से चला गया। घर गया, रात में फिर वो भूत पत्नी उसको मिली। वो बोली, अच्छा तू आज एक महात्मा से मिलने गया था, मुझसे पीछा छुड़ाना चाहता है, मैं तेरा पीछा कभी नहीं छोड़ूंगी, चाहे कोई भी हो। अगले दिन वो महात्मा बुद्ध के पास जाता है, जाके बताता है कि महात्मा जी, वो तो सब जानती है, उसे ये भी पता है कि मैं आपके पास कल आया था, वो हर जगह है, मैं उससे बच नहीं सकता, लगता है वो मुझे मार ही देगी। महात्मा जी ने उसको एक निदान बताया, बोला ठीक है, आज रात को जाना और ये काम करना। रात हुई, उसके बाद वो भूत पत्नी उसके पास आई। आई तो वो बोला, तुम कितनी समझदार आत्मा हो, कितनी अक्लमंद आत्मा हो, चलो मेरे एक सवाल का जवाब दो। आत्मा बोली, ठीक है, पूछो क्या पूछना है। उसने क्या किया, एक कटोरी में बहुत सारे चावल भर के लाए। उस भूत से बोला कि इन चावलों को गिन कर बताओ। ये सवाल सुनते ही वो आत्मा वहाँ से गायब हो गई। उसके बाद वो उसको पूरी रात नहीं दिखे। उसके बाद वो महात्मा बुद्ध के पास अगले दिन खुशी खुशी गया। महात्मा जी, आपने कैसा सवाल दिया था जिसे सुनते ही वो आत्मा गायब हो गई, उसके बाद मुझे नहीं दिखी। महात्मा बुद्ध ने कहा, ऐसा कुछ नहीं है, ये सारी करामात तुम्हारे ही दिमाग की है, भूत नाम की कोई चीज़ नहीं होती। तुम जहाँ भी जा रहे हो तुम्हारा दिमाग तुम्हारे साथ जा रहा है। इसीलिए उस आत्मा को हर चीज़ पता था और वो चीज़ पता था जो तुम्हारे दिमाग को पता था। तुम्हारे दिमाग को भी नहीं पता था कि उस कटोरी में कितने चावल हैं। इसी तरह उस आत्मा को भी नहीं पता था कि उस कटोरी में कितने चावल हैं। तो ये सारा किया कराया उस आत्मा का नहीं है, तुम्हारे खुद के दिमाग का है। इसीलिए अपने दिमाग में ऐसी चीज़ नहीं बिठानी चाहिए जो आपको इतना नुकसान दे।